तो दोस्तों शुरुआत करते हैं हमारी वीडियो, आज हम एक्स्पेंग करेंगे, आप विल अटरनल सीजन 2 एपिसोड 1 सीजन 1 के सारे एपिसोड देखने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन जाना होगा और वहाँ पर आपको सीजन 1 की प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपने फर्स सीजन के लास अपिसोड में देखा था जो सौंग फैमिली के एडर थे, उन्होंना अनौन्स कर दिया था कि एक महीने के बाद एक बलड हायर ट्रायल होगा और जितने भी डिसिबल होते हैं वो सारे ट्रेनिंग के लिए लग जाते हैं ये जांग्यानी की शाओ बोचन सौंग जुवान के साथ होता है, सौंग जुवान उसे बता रही होती है कि तीन दिन बाद तुम्हें पीक पर बुलाया जाएगा वहाँ पर जिस लगेशी को तुम्हें अवेकन करना है वो बहुत यदा कॉंपलेक्स है और तुम्हें ध्यान रखना है कि वो लगेशी की पार्ट है सेक्ट वॉर का और वैसे भी एल्डर ने फैसला कर लिया है कि वो स्पीड स्ट्रीम सेक्ट से फाइट करना चाहते हैं तीन दिन बीतने के बाद एंसेस्टर ओर्डर देते हैं सारे डिसिपल को बोलते हैं कि तुम सबको अपनी बलड की ची को रिलीज करना होगा इसस्टर के साथ में दो रेल्डर होते हैं वो तीनों मिलकर वहाँ पर एक पैटन ड्रॉ करते हैं फिर वो नौ डिसिपल को चूज करते हैं ताकि वो पीक पर आकर उस पैटन को दुवारा एक्टिवेट कर सकें एकए करके डीसिपल को चूज कर लिया जाता है और आखिर में जो एक स्टूडेनल होता है वो होता है ये जाग्याने की शौवचन एकए करके सारे डीसिपल अपनी जग़ỏi बैट जाते हैं शौवचन के साइड में बैठा होता है शू शौचन वो शावजन को देखके बहुत ज़ादा खुश हो रहा होता है शू शावजन के राइड साइड में सौंचे बैठा होता है तब ही शावजन उसे देखता है उसे पूश रहा होता है क्या तुमारी कनफारिमेंट खतम हो गई है ये सुनते ही शू शू शावचान सौंचे से पूश रहा होता है कि तुमने कौन से रूल बेक की हैं पर सौंचे बहुत यादा गुसे में आता है और उससे बोड़ रहा होता है कि तुम चुपो जाओ बूहुआ एक कॉप्स होता है जो की पीक का सबसे वैलिवल ट्रेजर होता है और साथ ही मुझे जैन पीक की स्पिरिट भी कहा जाता है शाओ बजन बूहुआ को देखकर काफी गबरा जाता है क्योंकि वो बहुत जादा पाउरफुल होता है बूहुआ के बाद उस पॉटल में से तीनोर चीज़े निकलती हैं दूसरी चीज़ होती है थाउजन फेस डीमन तीसरी होती है बलड एंसेस्टर सौड और आखरी चीज़ होती है एक टॉटम क्लॉथ ये चारो चीज़े कंबाइन हो जाती है और एक बहुत ही पाउरफुल स्पिरिट बन जाती है उस स्पिरिट को देखकर जितने भी डिसिपल होते हैं वो सारे बहुत जाद सर्पैस हो जाते हैं इसके बाद एंसेस्टर वहाँ पर एक बलड स्ट्रीम नाइट परफिट को बुलाते हैं जो की बहुत जादा पाउरफुल होता है और से साथी में बलड स्ट्रीम सेट की एक फंडमेंटल लेगसीज माना जाता है नाइट परफिट के हाथ में एक बहुत बड़ा बाउल होता है जिसके अंदर से एक बहुत ही तेज रोशनी निकलती है उस रोशनी को देखते ही जितने भी डिसिबल होते हैं वो सारे अपने उनकॉंशिस माइड पहुँच जाते हैं और वहाँ पर अपने सेलफ पोट्रीट से फाइट कर रहे होते हैं इदर एंसेस्टर सौंग फैमिली के एडर से बोड़ रहे होते हैं कि मैं देखना चाहता हूं कि कौन सा डिसिबल सबसे पहले बाहर निकलेगा अपने अनकॉंशिस माइड से कुछी सेकंड बीतने के बाद शाव बोचान अपने सेलफ पोट्रीट को हरा देता है और अनकॉंशिस माइड से बाहर निकल जाता है एंसेस्टर काफी हैरान होते हैं और बोड़ रहे होते हैं कि ये वाकर में बहुत जादा पाउरफुल है क्योंकि इसने शू में और सौंचे से पहरे इलुजन को ब्रेक कर दिया है कुछ देर बाद शू में सौंचे और शू शौजन उस इलिजिन को ब्रेक कर लेते हैं इलिजिन ब्रेक करने के बाद एंसेटर सारे डिसिपल से बोड़ रहे होते हैं कि तुम लोग ने जो भी चीज देखी वो सरफ हमारी एक लेगसी है अब इसके बाद तुम्हें ब्लड डाव ओफरिंग सेर्मेनी करनी है इस सेर्मेनी में तुम सब को चीज को ब्लड में रिफाइन करना है और बू हुआ को अवेक करना है इसके बाद सारे डिसिपल रिफाइनिंग करना स्टार्ट कर देते हैं वो सारे ची को अब्जॉब कर रहे होते हैं और रिफाइन करने के बाद ब्लेड में ट्रांस्फॉर्म कर रहे होते हैं तो फिर सबसे पहले शुव में इसमें कामियाब हो जाती है लेकिन शाओ वाचन जान वूज कर स्लो रिफाइनिंग कर रहा होता है फिर वो सौंचे के और देखकर बूर रहा होता है कि जो उसने अभी बलड और को रिफाइन किया है वो सिर्फ 60% है और जो शूशाओ ने करी है वो सिर्फ 50% है ये सारे लोग बहुत ज़्यादा टाइम दे रहे हैं तो फिर हम में वेट नहीं कर सकता है इनका अचानक से जो ची का पूरा पैटर्न होता है वो हिलना स्टार्ट कर देता है और सबसे जहाता ची अब्जॉब कर रहा होता है शाओ वोचन वहाँ पर जैंक फंग वोजी यानि की शूमे के फादर होते हैं और वो से टेलेवेट्टे के थूर बोर्ड रहे होते हैं कि सारे स्टूलेंट ने बलड ची को अब्जॉब करना स्टार्ट कर दिया लेकिन तुम कुछ भी नहीं कर रही हो शूमें बोर्ड रही होती है कि मैं ये जांग और स्टूलेंट नहीं करना चाहती है क्योंकि वो मेरे कॉम्पेटिटर नहीं है ची अब्जॉब करने के बाद चाहिए उनका कर्टिवेशन लेवल इंक्रीज हो जाए फिर भी वो मुझे नहीं हरा पाएंगे इसके बाद वोजी एंसेस्टर से बोर्ड रहे होते हैं कि हमें ये सब रोक देना चाहिए क्योंकि अगर ये कंटिनुर रहा तो फिर हमारी सेर्मेनी में जरूर प्रावल्म आएगी एंसेस्टर कह रहे होते हैं कि मैं रोकना चाहता हूँ लेकिन ये जांगने बहुत ज़्यादा ची अब्जॉब कर ली है अचानक से सारी ची वहाँ से गया बोजाती है फिर सौंग फैमिली के एल्डर बोर्ड होते हैं कि ये जांगने करीबन 90% जो ची है उसे ब्लेड में ट्रांस्वर्म करके फ्रीज कर दिया है अचानक से जो four patterns spirit होता है वो composite करने लग जाता है और पूरा sect हिल रहा होता है ये देखकर ancestor डर जाते हैं और वो सारे disciple को order देते हैं कि तुम सबको ये ceremony sunset से पहले complete करनी होगी और जो भी blood off को send नहीं कर पाया है मैं personal उसको खिलाफ action लूँगा सारे disciple लगातार ची को blood में refine कर रहे होते हैं और सारी blood drop blood को बूहा में बेच रहे होते हैं कुछ घंटे बीद गए होते हैं और sunset होने ही वाला होता है तब ही शाव वाचन बूहा की तरफ देखता है और वो बोड़ रहा होता है कि ये बहुत जल्दी awake होने वाला है अगर ऐसा हो गया तो फिर इसकी वैसे मेरे set के बहुत सारे disciple मारे जाएंगे मैं सरफ कोशिश कर सकता हूँ इसका पूरा होना या ना होना ये सरफ heaven की will है तो दोस्तों ही गतम होता है episode 1